आज की इस वीडियो का टॉपिक है चॉइस फॉर ऑल्टरनेट रूटिंग। इस वीडियो में हम डिफरेंशियल कॉस्ट एनालिसिस की बेसिस पर ये देखेंगे कि कंपनी किस तरह से डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स में से एक बेस्ट alternative को चूज़ कर सकती हैं। इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट प्रोसेसेस जब किए जाते हैं तो उन प्रोसेसेस में डिफरेंट पॉइंट्स होते हैं। उन वेरियस पॉइंट्स में ऑर्गेनाइजेशन को डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स मिलते हैं, डिफरेंट चॉइसेस मिलती हैं। उनमें से किसी एक ऑप्शन को हमने चूज करना है इस चॉइस फॉर alternative रूटिंग में। अब अगर बात की जाए कि ये चॉइस फॉर alternative रूटिंग क्यों किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में परफॉर्म की जाती है, तो कंपनीज अपने गोल को ऑल्टरनेटिव्स के साथ मैच करने के लिए इस चॉइस को देखते हैं कि कौन-कौन सी चॉइसेस उनके पास हैं और उस ऑप्शन को चूज करते हैं जो उनके अल्टीमेट गोल्स के साथ मैच करें। उसके अलावा इसको इसलिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि ये देखा जा सके कि कौन सा alternative इस्तेमाल करके कंपनी की जो प्रोडक्ट है वो एफिशिएंटली और इफ़ेक्टिवली बन सकती है। और फर्दर मोर इस तरह का alternative चूज़ करें जिसके थ्रू ये पता चल जाए कि मार्केट अपॉर्चुनिटीज़ उस, उस alternative की एग्जिस्ट करती हों या उस प्रोडक्ट की एग्जिस्ट करती हों जिससे रिलेटेड alternative परफॉर्म करने जा रहे हैं। जैसे कि लेट सपोज एक कंपनी है एबीसी कंपनी जो ऑयल एंड गैस कंपनी है और इसका काम है कि ये ऑयल को रिफाइन करती है। अब ऑयल रिफाइन करते वक्त कंपनी के पास दो ऑप्शंस अवेलेबल हैं। एक है कि ट्रीट करें गैसोलीन को और दूसरा है कि क्रैक करें गैसोलीन को। केरोसिन बेसिकली मिट्टी के तेल को कहते हैं और गैसोलीन पेट्रोल को कहते हैं। अब यहाँ पे कंपनी के पास दो alternative रूट्स हैं, मतलब दो मुख्तलिफ रास्ते हैं। या तो वो मिट्टी के तेल को ही बनाए और उसी को ही बेच दे, या फिर वो मिट्टी के तेल से आगे उसको कड़क करके पेट्रोल बनाकर और पेट्रोल सेल करे। अब कंपनी ने इन दोनों ऑल्टरनेटिव्स में से किसी एक alternative को चूज करना है, जिसके लिए ये कहा जाता है कि केरोसिन के 10,000 गैलन्स कंपनी के पास मौजूद हैं, मतलब मिट्टी के तेल के 10,000 गैलन उसके पास हैं। अब वो किस तरह से देखेगी कि इन गैलन्स को इसी तरह से बेच देना है या इसको ट्रीट करके, मतलब इस गैलन को डिफरेंट क्वांटिटीज में डिवाइड करके बेचना है, या फिर उसने इसको क्रैक करके इसकी जगह पेट्रोल बनाना है। तो उसके लिए कंपनी क्या करेगी कि एक एनालिसिस परफॉर्म करेगी जिसके थ्रू वो ये जान सके कि दोनों रूट्स में से कौन सा alternative रूट कंपनी चूज करे।
अब इस एनालिसिस को परफॉर्म करने के लिए सबसे पहले तो कंपनी इन दस हज़ार गैलन्स की डिफरेंशियल कॉस्ट देखेगी कि क्या डिफरेंशियल कॉस्ट है इन दस हज़ार गैलन्स की। और डिफरेंशियल कॉस्ट बेसिकली वो डिफरेंस होता है जो दो alternative की कॉस्ट के दरमियान में होता है। जिस तरह let suppose यहाँ पर ट्रीट केरोसिन को ट्रीट करने की जो कॉस्ट है वो है रुपीज़ टेन थाउजेंड और जो क्रैक गैसोलीन को क्रैक करने की जो कॉस्ट है वो है रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड। अब इन दोनों के दरमियान में जो पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंस है वो बेसिकली डिफरेंशियल कॉस्ट है। अब ये तो बात होगी कि इस एनालिसिस को परफॉर्म करने के लिए पहली जो चीज़ देखी जाएगी वो होगी डिफरेंशियल कॉस्ट और दूसरी जो चीज़ देखी जाएगी वो होगा बजट क्रैक करने के लिए कैसोरीन को। कैसोरीन को क्रैक करेंगे तो तब ही जाकर हमारे पास गैसोलीन आएगा। अब इन दो पॉइंट्स की बेसिस पर कंपनी इस एनालिसिस को परफॉर्म करेगी, जिसमें ये देखा जाएगा कि क्रैक करने से रिलेटेड क्या पोटेंशियल रेवेन्यू है और दूसरा ये देखा जाएगा कि केरोसिन या मिट्टी के तेल से रिलेटेड कितना पोटेंशियल रेवेन्यू है। इन दोनों रेवेन्यूज की बेसिस पर ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगी कि गेन देख लेगी कि ऑल्टरनेटिव्स के दरमियान में क्या गेन आ रहा है। वो गेन इन दोनों रेवेन्यू का डिफरेंस होगा और फिर इस डिफरेंस की बेसिस पे देखा जाएगा कि जिस alternative की वजह से ये गेन आएगा उस alternative को कंपनी चूज कर लेगी। Let suppose कि मिट्टी के तेल की वजह से ये गेन आ रहा है तो मतलब मिट्टी का तेल ज्यादा फायदेमंद है कंपनी के लिए, तो कंपनी इसको चूज कर लेगी। अब फर्दर इसी एग्जाम्पल को एक्सटेंड करते हैं और हम ये कह देते हैं कि इन दोनों अमल में कैसोरीन को, कैसोरीन को ट्रीट करने में और गैसोलीन को क्रैक करने में तीन तरह के हमारे पास जो प्रोडक्ट्स हैं वो आते हैं। एक है कैसोरीन जो कि मिट्टी का तेल, एक है गैसोलीन पेट्रोल और तीसरा फ्यूल ऑयल जो इसकी वजह से प्रोड्यूस हो रहा है। मतलब जो इस गैसोलीन को ट्रीट करने की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है उसे हम कह रहे हैं कि ये फ्यूल ऑयल है। और इसकी यहाँ पे हमें करंट प्राइस दी गई है पर गैलन और कहा गया है ऊपर कि दस हजार टोटल गैलन्स थे। अब जब कंपनी क्रैक करेगी कैसोरीन को तो जब गैसोलीन निकलेगा तो ये जो क्रैकिंग यील्ड है ये बेसिकली गैसोलीन के लिए है, जिसके लिए ये कहा जाता है कि जब कैसोरीन को क्रैक किया जाएगा तो उसमें से 85% गैसोलीन निकलेगी। मतलब कि कैसोरीन को क्रैक, मिट्टी के तेल को क्रैक करने की वजह से यहाँ पर 85% उससे पेट्रोल प्रोड्यूस होगा, बाकी रेजिडुअल फ्यूल ऑयल जो निकलेगा वो निकलेगा 5% और पा-, 10% उसमें से नुकसान हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। तो इस तरह से इस यील्ड का 100% कंप्लीट हो रहा है।
अब एक तो हमने बात की थी कि इसके लिए हम डिफरेंशियल कॉस्ट को यूज करेंगे, दूसरा बजट, अ, देखेंगे कि गैसोलीन को क्रैक करके गैसोलीन के लिए क्या बजट है। तो हमने यहाँ पर देख लिया, एक चीज हमने देख ली क्रैकिंग यील्ड, दूसरे अब हम देखते हैं कि क्या डिफरेंशियल कॉस्ट आती है इन ऑप्शंस के लिए। तो जैसे कि हमने ऊपर बात की थी कि दो ऑप्शंस हैं, एक क्रैकिंग का ऑप्शन है और एक ट्रीटिंग का ऑप्शन है। तो डिफरेंशियल कॉस्ट जो क्रैकिंग से रिलेट कर रही है वो है रुपीज ट्वेल्व पर गैलन, और अगर ट्रीट किया जाए गैसोलीन को, अगर मिट्टी के तेल को इसी तरह से बेचा जाए तो वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट रुपीज की उस पर डिफरेंशियल कॉस्ट लगेगी। और हमने कहा था कि इस एनालिसिस को परफॉर्म करने के लिए यहाँ पर देखा जाएगा कि क्रैकिंग से रिलेटेड पोटेंशियल रेवेन्यू क्या है और केरोसिन से रिलेटेड पोटेंशियल रेवेन्यू क्या है। तो सबसे पहले इन दोनों के नेट पोटेंशियल रेवेन्यूज निकाल लेते हैं। अगर क्रैकिंग की एक्टिविटी का, क्रैकिंग के alternative का नेट पोटेंशियल रेवेन्यू निकाला जाए तो इसमें हम देख सकते हैं कि हमारे पास दो तरह की यील्ड्स थी। एक इससे गैसोलीन निकलेगा जो कि हमने कहा था कि 85% था, और ऊपर हमें क्वांटिटी दी गई है 10,000 गैलन्स की। इस 10,000 को जब 85% से हमने मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया 8500 गैलन्स। तो अब यहाँ पर जो रेवेन्यू निकाला जाएगा वो रेवेन्यू 8500 के मुताबिक निकाला जाएगा। तो 8500 गैलन्स को हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसकी करंट प्राइस से, जो कि यहाँ पर गिवन है 1.68 रुपीस। तो यहाँ पे 8500 गैलन्स को हम मल्टीप्लाई कर देंगे रुपीस 1.68 से, तो ये आ जाएगा 14,280 रुपीस की गैसोलीन के लिए नेट पोटेंशियल रेवेन्यू। साथ ही साथ हमने एक और चीज देखी थी कि क्रैकिंग यील्ड में गैसोलीन के साथ साथ रेजिडुअल फ्यूल ऑयल भी निकल रहा था, जो फ्यूल ऑयल बच गया था उसकी भी यहाँ पर हमारे पास परसेंटेज आ रही है, ये भी यील्ड हमारे पास आ रही है। तो इस क्रैकिंग की एक्टिविटी के लिए एक तो गैसोलीन निकलेगा इससे, दूसरा हमारे पास आ जाएगा फ्यूल ऑयल, जिसके लिए ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड थी कि 5% रेजिडुअल फ्यूल ऑयल निकलेगा। मतलब इस 10,000 गैलन्स को अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे 5% के साथ तो ये हमारे पास 500 गैलन्स आ जाएगा रेजिडुअल फ्यूल ऑयल का, जिसके लिए जो प्राइस दी गई है वो दी गई है 1.40 रुपीस की। तो यहाँ पे हम कर देंगे 500 को मल्टीप्लाई बाय रुपीस 1.40। जब हमने इसको मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास आ गया 700 रुपीस का net potential potential revenue for gasoline and fuel oil. हमने जब इन दोनों को ऐड कर दिया तो ये आ जाएगा टोटल रेवेन्यू जो गैसोलीन और फ्यूल ऑयल से मिला है कंपनी को। अब उसके बाद इसमें से लेस कर देंगे डिफरेंशियल कॉस्ट को, क्योंकि हमें नेट पोटेंशियल रेवेन्यू चाहिए। और डिफरेंशियल कॉस्ट से रिलेटेड जो डेटा दिया गया है वो दिया गया है क्रैकिंग का रुपीस ट्वेल्व पर गैलन तो जो डिफरेंशियल कॉस्ट लगाई जाएगी, क्योंकि कॉस्ट तो हमारी पूरी 10,000 गैलन्स पर ही लग रही है, ऐसा नहीं है कि कॉस्ट जो है वो सिर्फ गैसोलीन और फ्यूल ऑयल पे लगे। यहाँ पर जितनी यील्ड आ रही है उस तमाम यील्ड के 100% पर डिफरेंशियल कॉस्ट लगती है, क्योंकि गैसोलीन अगर बना है तो उस पर भी पैसे लगे हैं, कॉस्ट लगी है, रेजिडुअल फ्यूल ऑयल पर भी और लॉस पर भी कॉस्ट तो लगी है। तो इसलिए डिफरेंशियल कॉस्ट 10,000 यूनिट्स पर की जाएगी, जो कि 0.12 रुपीस पर गैलन है। तो यहाँ पे हम इसी तरह से करेंगे कि उसमें से लेस कर देंगे डिफरेंशियल कॉस्ट 10,000 को 0.12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा 1200 रुपीस की डिफरेंशियल कॉस्ट। अब जब हमने इसको लेस किया, टोटल रेवेन्यू को, रेवेन्यू में से लेस कर दी डिफरेंशियल कॉस्ट, तो ये हमारे पास आ जाएगी थर्टीन थाउजेंड सेवन एटी रुपीस की, अ, ले-, अ, नेट पोटेंशियल रेवेन्यू। अब इसी तरह से कैसोरीन के लिए भी हम कर लेंगे कि यहाँ पर कैसोरीन का टोटल रेवेन्यू कर लेंगे, क्योंकि कैसोरीन को फर्दर प्रोसेस नहीं करना बल्कि इसको सिर्फ ट्रीट करना है, इसलिए इसको डायरेक्टली 10,000 गैलन्स के साथ मल-, अ, 10,000 गैलन्स को मल्टीप्लाई कर देंगे इसकी से प्राइस के साथ, जो कि यहाँ पर 1.20 पर गैलन दी गई है। तो जब हमने 10,000 को 1.20 से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया 12,000 रुपीस का टोटल रेवेन्यू। इसी तरह से अब टोटल रेवेन्यू में से लेस कर देंगे डिफरेंशियल कॉस्ट को, जो कि 0.08 पर गैलन यहाँ पर दी गई है। तो जब हमने इसको 10,000 गैलन से मल्टीप्लाई किया, जो कि केरोसिन के गैलन्स की क्वांटिटी थी, तो ये हमारे पास आ गया 800 रुपीस का, अ, डिफरेंशियल कॉस्ट। तो हमने इसको लेस कर दिया जब, तो ये आ गया नेट पोटेंशियल रेवेन्यू 11,200 रुपए का। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो नेट पोटेंशियल रेवेन्यू आया था गैसोलीन से वो था 13,780 रुपए का, और यहाँ पर केरोसिन से रिलेटेड जो आया है वो है 11,200 रुपए का नेट पोटेंशियल रेवेन्यू। तो मतलब बेसिकली अगर देखा जाए तो जो फर्स्ट ऑप्शन है क्रैकिंग का ऑप्शन, वो ज्यादा नेट पोटेंशियल रेवेन्यू दे रहा है, तो ऑर्गेनाइजेशन इस ऑल्टरनेट रूट को चूज करेगी। अब अगर बात की जाए गेन की, तो गेन बेसिकली इसी की वजह से आ रहा है, और गेन के लिए हम क्या करेंगे कि 13,780 रुपीज में से लेस कर देंगे 11,200 रुपीज, तो ये गेन आ जाएगा 2,580 रुपीज का गेन अब बन गया। किसकी वजह से? यहाँ पर गैसोलीन को क्रैक करने की वजह से ये जो गेन आया है ये कंपनी के पास 2580 रुपीस का आ गया है।
मतलब अब अगर कंपनी को दोनों रूट में से कोई एक ऑल्टरनेट रूट चूज करना पड़े तो कंपनी गैसोलीन को क्रैक करने का रूट चूज करेगी, क्योंकि इसमें हम देख सकते हैं कि बेशक इसमें डिफरेंशियल कॉस्ट भी ज्यादा लग रही है एज कंपेयर टू गैसोलीन, लेकिन ये कंपनी को नेट पोटेंशियल रेवेन्यू ज्यादा कमा के दे रहा है, इसलिए कंपनी इसको चूज करेगी। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने देखा कि डिफरेंशियल कॉस्ट एनालिसिस को किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं अगर कंपनी ने डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स के दरमियान में एक alternative को चूज करना हो, और हमने कंपनी के लिए एक alternative को चूज किया जो alternative था क्रैकिंग का।